हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे INW versus PKW Dream11 stats plus info, यानी इंडिया वुमेन और पाकिस्तान वुमेन के बीच में जो आपको बेहतरीन मैच देखने को मिलेगा एशिया कप का मैच थर्टीन। ये जो एशिया कप है इसमें पिछला मैच पाकिस्तान थाईलैंड वुमेन से हार के आई है। इंडिया लगातार तीन मैच जीती है, लेकिन दोनों टीम्स टक्कर की हैं। India slightly favourite to win the match and we will hope that also. Now अब यहाँ पे कौन टॉप प्लेयर्स होने वाले हैं, कौन हमारी फैंटेसी टीम का हिस्सा बनेंगे, वो हम करेंगे बात। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो सब्सक्राइब कर लें। आज से प्रो कबड्डी लीग स्टार्ट है, उसका वीडियो भी आपको मिल जाएगा। लिंक जो है वो आप चेक करेंगे टेलीग्राम का, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। वहीं पे किसी भी तरीके का फाइनल अपडेट इंपॉर्टेंट होता है तो आ जाएगा। दोस्तों वेन्यू रहेगा सिलहेट इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम, जो कि आपको बता दूं कि दूसरा स्टेडियम है जो एशिया कप में होस्टिंग कर रहा है। इससे पहले जो स्टेडियम था वो था सिलहेट आउटर सर्कल स्टेडियम, लेकिन पिछले जो दो मैचेस हैं वो इस ग्राउंड पे हुए हैं। यहाँ पे जो विकेट है अगेन स्लो है, जैसे सिलहेट आउटर सर्कल स्टेडियम में थी, लेकिन यहाँ पे पेस बॉलर्स को थोड़ी सी हेल्प हो रही है पिछले मैचेस से ज़्यादा। फॉर एग्जाम्पल फरीहा ट्रिस्टन इस्लाम को यहाँ स्विंग मिली, तो ऐसा नहीं है कि यहाँ स्विंग नहीं मिल सकती, जो बांग्लादेश की फास्ट बॉलर हैं बाय द वे, डेब्यू पे थी तो शायद लोगों को ना पता हो, बट दोनों ही आप देखोगे मैचेस तो उसमें अगेन स्पिन ने डोमिनेट किया। बट जैसा मैंने बताया it's better for pacers as compare to Sylhet outer circle stadium, जहां पहले नौ मैच हुए थे इसी एशिया कप के। तो दोस्तों दोनों मैचेस यहाँ पे आप देखोगे थोड़े से लो स्कोरिंग ही गए हैं, और आप वही एक्सपेक्ट करते हो क्योंकि यहाँ पे थाईलैंड और मलेशिया जो टीम्स है उतनी बड़ी नहीं है। लेकिन इस मैच में अगर इंडिया की बल्लेबाजी आती है you can expect a score of one forty। अभी तक टूर्नामेंट के हर मैच में उन्होंने स्कोर किए हैं। इंडिया पाकिस्तान की जो राइवलरी है हमेशा क्लोज मैचेस होते हैं, कई बार लो स्कोरिंग क्लोज मैचेस भी। लेकिन जो ये दो मैचेस थे उसमें छब्बीस विकेटें गई हैं, पाँच फास्ट को, सत्रह स्पिन को, चार रन आउट हुए हैं। इंडिया वुमेन के प्लेयर रोल्स की बात करें तो बड़ा स्क्वाड है दोस्तों। इस बार इंडिया एक्सपेरिमेंट नहीं करेगा, पिछले दो मैचेस से बल्लेबाजी क्रम में चेंजेस हो रहे हैं। उतारेगा इंडिया अपनी बेस्ट टीम, ये मैं मानता हूं, और स्मृति मंधाना के थ्रू आपको ओपनिंग करते दिखेंगे शेफाली वर्मा के साथ। ये दोनों आपको ओपनिंग करते दिखेंगे, left hand right hand combination. हो सकता है सिबनले मेकना को यहाँ प्रेफरेंस मिल जाए कंसिडरिंग उनका फॉर्म अच्छा रहे, बट ये जो जनरली करते हैं ओपनिंग मंधाना और वर्मा, ठीक है। देन यहाँ पे जेमामी रॉड्रिगेज इस सीरीज में जो बेस्ट फॉर्म में रही है, टीम्स कई बार इतना स्कोरिंग नहीं करी जितना इन्होंने अकेले ने स्कोरिंग कर दी है। लाजवाब फॉर्म में लग ही नहीं रहा था आउट होंगी, लग ही नहीं रहा था, बहुत बेहतरीन क्रिकेट खेली है। हरमनप्रीत कौर तैंतीस रन के पहले मैच में, उसके बाद बल्लेबाजी नहीं करी टूर्नामेंट में। ऋचा घोष से कंट्रीब्यूशन आया, तेज खेलने के लिए जानी जाती है। दयालन हेमलता लास्ट मैच में अनलकी रन आउट, उससे पहले नॉट आउट रही थी। दीप्ति शर्मा, यानी कि इनको दयालन हेमलता को कोई बॉलर अभी तक आउट नहीं कर पाया, दो मैच नॉट आउट, एक match run out. Deepti Sharma last match में नंबर तीन पे आ गई थी, यानी वन डाउन पे चौंसठ रन किया आके, वैसे आपको लोअर ऑर्डर में दिखेंगी। पूजा वस्त्राकर अगेन फिनिशिंग करती हैं, तेरह रन है। स्नेह राणा बल्लेबाजी भी करती है, लेकिन मौका नहीं मिला टूर्नामेंट में। गायकवाड़ लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स और रेणुका सिंह राइट आर्म मीडियम पेस, ठीक है। स्विंग बहुत बढ़िया करती हैं रेणुका सिंह। सिबन ले मेघना सेकंड मैच में आई थी, सिक्सटी नाइन रन किए, थर्ड मैच में टेन रन किए। बाकी यहाँ राधा यादव है, राधा यादव को भी टीम खिला सकती है गायकवाड़ की जगह, लेकिन गायकवाड़ ने पिछले दो मैचेस में अच्छी विकेट्स निकाली हैं। सो क्या राधा यादव खेलेंगी जो कि ज़्यादा टी ट्वेंटी नेचर की प्लेयर हैं, शॉट्स भी लगा लेती हैं, या राजेश्वरी गायकवाड़ जो कि ज़्यादा अच्छी गेंदबाजी कर रही हैं अभी के लिए। बॉलिंग में दोस्तों दयालन हेमलता ने यहाँ चार विकेट निकाला है। अजीब बात है, इत्तेफाक है, टॉप विकेट टेकर है अभी इंडिया की, कंसिडरिंग की मेन बॉलर नहीं है, मेन बॉलर आती हैं राजेश्वरी गायकवाड़। विकेट्स इनके पास भी हैं, दीप्ति शर्मा विकेट्स इनके पास भी हैं दोस्तों। पिछले मैच में दोनों ने तीन तीन ओवर किए थे, इवन दयालन हेमलता ने। पूजा वस्त्राकर ने चार ओवर किए थे, लेकिन टोटल विकेट दो हैं, पहले मैच में दो थी। राधा यादव पास एक विकेट है, लास्ट मैच नहीं खेली। स्नेह राणा पास विकेट नहीं है, जबकि बॉलर बहुत अच्छी हैं। रेणुका पास भी कोई विकेट नहीं है, जबकि बॉलर बहुत अच्छी हैं। तो टीम की अगर आप देखोगे बॉलिंग ऊपर नीचे हुई है क्योंकि इन्होंने पिछले मैचेस में रेस्ट दिया प्लेयर्स को। मेजरली जो मैं एक्सपेक्ट करता हूँ मैं आपको बता देता हूँ, अगर लाइनअप ये रहती है, पूजा वस्त्राकर आपको दो से तीन ओवर देंगी मेरे हिसाब से, दयालन हेमलता आपको दो ओवर दे सकती हैं, बाकी स्नेह राणा, गायकवाड़, रेणुका पूरे ओवर करनी चाहिए, दीप्ति भी पूरे ओवर करनी चाहिए। बेसिकली हेमलता में ओवर डिवाइड हो सकते हैं पूजा के साथ। बाकी गिवन ऑन अ डे अगर कोई बॉलर ख़राब कर रहा है तो किसी और को भी ओवर मिल सकते हैं। इंडिया वुमेन के फुल स्टैट्स अब टी ट्वेंटी रिकॉर्ड देख रहे हो दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में इन्होंने कैसा खेला है टी ट्वेंटीज़ में। हरमनप्रीत कौर तो बिग बैश वगैरह में भी खेली हैं, तो फुल रिकॉर्ड आपको बताया है ताकि आप बेस्ट से बेस्ट देख सको और समझ सको कौन कितना अच्छा खेल रहा है। मैं बात करता हूँ अब पाकिस्तान की। अच्छा, कोई नया हो तो उसको नहीं पता होगा रिकॉर्ड रीड कैसे करना है। मान मान लेते हैं कि आपको यहाँ पे रीड करने हैं स्मृति मंधाना के स्टैट्स। 95 मैचेस 93 टाइम्स बल्लेबाजी करी, तेईस सौ तीन रन, 27 की एवरेज, 17 अर्धशतक। प्लेयर हैं शानदार, टीम में रखोगे तो मज़ा आएगा यार, ठीक है। अब बाकी हम यहाँ आगे की तरफ चलेंगे। देखो पाकिस्तान की बात करते हैं, प्लेयर्स इनमें भी कुछ हैं, स्पेशली जिससे मुझे इनकी एक प्लेयर नीदा दार बहुत सॉलिड लगती हैं, उमामा सोहेल ठीक हैं, डायना बैग अच्छी फास्ट बॉलर है, नशरा संधू सदिया इकबाल लेफ्ट आर्म स्पिनर्स अच्छी हैं, तुबा हसन लेग स्पिनर अच्छी हैं। बाकी आलिया रियाज को उतना टीम यूज़ नहीं कर रही, प्लेयर बढ़िया है। हम अगर लाइनअप पे चलें डायरेक्टली, इनकी कुछ ऐसी लाइनअप रहती है। मुनीबा अली इनकी wicket keeper left hand player, then साथ में सिद्रा अमीन, उसके बाद बिस्मा मारूफ, बॉलिंग नहीं करती लगभग अब, बल्लेबाजी से ज़्यादा जानी जाती हैं। नीदा दार राइट हैंड बल्लेबाज, राइट आर्म ऑफ स्पिनर, टीम की मेन प्लेयर हैं, एक ही बार टूर्नामेंट में करी बल्लेबाजी, बारह रन किए और इत्तेफाक की बात है उसी मैच में ये हारी टीम, ठीक है। टॉप ऑर्डर लगभग इनका जिता रहा था इनको, सिद्रा अमीन, मुनीबा अली और बिस्मा मारूफ थोड़े थोड़े स्कोरिंग कर रहे थे क्योंकि टारगेट ज़्यादा बड़े नहीं मिले। देन उमायमा सोहेल हैं, आलिया रियाज हैं, तुबा हसन जो कि इनके लिए लेग स्पिन करती हैं, Diana Baig right arm medium pace, Kainat Imtiaz है, सरप्राइज था कि इनको खिलाया गया सदिया इकबाल के आगे, मे बी सिलेट आउटर सर्कल में स्पिनर्स को ज़्यादा प्रेफर कर रहे थे इस वजह से अब एक पेसर की तरफ आए हैं, ठीक है। जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ शायद सदिया इकबाल इस मैच में फिर से आए, क्योंकि पहले दो मैच में आठ ओवर एक मेडन अठारह रन दो विकेट थे। डायना बेग पास टोटल तीन विकेट है, नीदा दार पास चार, तुबा हसन पास चार, उमायमा सोहेल पास चार। Nashra Sandhu one of the most economical bowlers in the tournament, तीन से कम की इकोनॉमी है, बारह ओवर डालने के बाद विकेट एक ही है, जबकि ये लगातार डेथ में ओवर करने आई है लगातार। पिछले मैच में एटीन था, फर्स्ट मैच में जितना मुझे याद है ट्वेंटी था, सेकंड में शायद नाइनटीन था, इफ़ नॉट नाइनटीन तो ट्वेंटी था, तो लगभग डेथ में ही आ रही हैं।
यहाँ पे कायनात इम्तियाज़ ने एक ओवर किया था मैच का सोलहवां ओवर, जहाँ इनको एक विकेट मिला था। अब आप देख रहे हो पाकिस्तान के स्टैट्स, जिससे आपको पता लगेगा नीदा दार इनकी की प्लेयर हैं, बिस्मा मारूफ एवरेज वाइज अच्छी है, सिदरा नवाज़ ने बहुत इंप्रूवमेंट कर लिया दोस्तों, ये आपको बता दूँ, माफ़ करना, सिदरा नवाज़ ने नहीं, सिदरा अमीन ने बहुत इंप्रूवमेंट कर लिया है, कंफ्यूज नहीं होना, सिदरा अमीन की बात करना चाहता था मैं, ठीक है। बाकी कुछ यंग प्लेयर्स हैं, उन्हें हनी और शमास, बट उतना कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है, फिर भी मैंने आपको लिख के दे दिया कि इनके पिछले चार मैचेस कैसे रहे हैं। बात करते हैं एक्सचेंज ट्वेंटी टू पिक्स की। अगर आपने एक्सचेंज ट्वेंटी टू पहले तो डाउनलोड नहीं करी, वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज़रूर डाउनलोड कर लें, बेहतरीन एप्लीकेशन है, डाउनलोड करते ही मिलेंगे पचास रुपये एज बोनस। अगर आपको एक्स्ट्रा फिफ्टी रुपीज़ चाहिए जो आप फुल्ली यूज़ कर सकते हो, यानी कि आपके अनयूज्ड अमाउंट में डायरेक्ट वॉलेट में आएंगे, तो आपको के वाई सी भी कर लेनी है। बेहतरीन एप्लीकेशन है, डायरेक्टली अच्छा कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे अगर आपको लगता है कोई प्लेयर अच्छा करेगा उसे बाय करो, कोई लगता है ख़राब करेगा सेल, टीम बनाने की ज़रूरत नहीं है, सीधा एक प्लेयर पे भी गेम खेल सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे कहाँ गेम खेली है, मैंने नीदा दार के पाँच शेयर लिए हैं फोर्टी में, ठीक है। पाकिस्तान की अगर बॉलिंग रहती है तो आप ये मूव ज़रूर करना, अगर बल्लेबाजी आती है तो इग्नोर कर सकते हो, ठीक है। ध्यान से सुनना, पाकिस्तान की बॉलिंग आए तो ये मूव कर सकते हो, ठीक है। देन यहाँ पे मैं चलना चाहूँगा, पूजा वस्त्राकर के दो शेयर मैंने लिए हैं ट्वेंटी एट में। देन यहाँ पे मेरे पास ऑप्शंस में और भी बहुत हैं, जैसे जमामी रॉड्रिगेज थर्टी थ्री में कम नहीं है, बॉलिंग नहीं करती लेकिन बल्लेबाजी बहुत अच्छी करती हैं, बहुत ही ज़्यादा अच्छी, तो एक शेयर इनका मैंने लिया है। तो ये हमारे पास ऑप्शंस हो गए आज के। आप मल्टी बैगर भी खेल सकते हैं, जहाँ दस रुपये से आप चार सौ पाँच सौ भी कमा सकते हो। डिस्क्रिप्शन में एक्सचेंज ट्वेंटी टू का लिंक है, very good application. By the way kabaddi का लीडर बोर्ड आ गया, प्राइजेस देखे आपने? ये लीडर बोर्ड टायर थ्री के प्राइजेस हैं। आईफोन फोर्टीन, अरे रैंक टू पे भी फोर्टीन है, ये प्रो है, ये प्रो मैक्स, रैंक थ्री पे तगड़ा फ़ोन नोट का, सैमसंग नोट, फिर फोर्टीन एक और बार, प्लस आईफोन फोर्टीन फाइव पे भी। तो भैया मस्त लीडर बोर्ड है, आप अच्छी रैंक लाओ, लीडर बोर्ड में फ़ोन लेके जाओ। ज़रूरी नहीं है हाई इन्वेस्टमेंट करनी है, अगर आप हज़ार रुपये तक लगा सकते हो तो भी आप प्राइजेस लेके जा सकते हो। ये हज़ार रुपये वाली कैटेगरी के प्राइजेस हैं, यानी कि आपको हज़ार रुपये से कम लगाने हैं, ये रूल रहेगा, तो भी आप प्राइजेस लेके जा सकते हो। दोस्तों जब हम अपनी टीम की बात करेंगे, विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको मिलेंगी मुनीबा अली, पाकिस्तान की ओपनर, लेफ्ट हैंड प्लेयर और विकेट कीपर। लेकिन ऋचा घोष जो कि काफ़ी अच्छी प्लेयर है, फिनिशिंग करती हैं और विकेट कीपिंग भी करती हैं, थ्री से फोर डाउन एक्सपेक्ट कर सकते हो। अगर इंडिया की बल्लेबाजी आए तो आप इनको भी ले सकते हो, लेकिन अगर गेंदबाजी आती है आई से प्रेफर मुनीबा अली, क्योंकि ओपनिंग पे हैं। सिदरा नवाज ठीक प्लेयर है, लेकिन डोमेस्टिक लेवल पे इनका काफ़ी अच्छा स्कोरिंग रहा है, स्पिन काफ़ी बढ़िया खेलती है, लेकिन इंटरनेशनल लेवल पे उतना अच्छा नहीं खेला। तान्या भाटे का भी लगभग ऐसे ही कहूँगा, तो ये दोनों ही बेस्ट ऑप्शन है जिसमें मुनीबा अली काफ़ी हद तक ओपनिंग की वजह से सेफर बन जाती हैं। बल्लेबाजी में जैमामी रॉड्रिगीज, जो इनका फॉर्म रहा है टूर्नामेंट में दो बार सत्तर लगाना, दो ही बार बल्लेबाजी आई है, लाजवाब। सिदरा, लेकिन इनका बड़ा टेस्ट होगा क्योंकि अब बॉलिंग लाइनअप सामने अच्छी है पाकिस्तान की। सिदरा अमीन स्माइल कर रही है क्योंकि फॉर्म अच्छा है, लास्ट मैच में भी फिफ्टी करके आई, अनफॉर्चुनेटली इनके लिए पाकिस्तान हार गया, बट इनकी फॉर्म बेहतर है, पाकिस्तान से ओपनिंग करती आपको दिखेंगी।
आप रिस्क लेके इनको ड्रॉप भी कर सकते हो हो सकता है वो ड्रॉप आपके लिए वर्क कर जाए, क्योंकि उस केस में फिर आप पाकिस्तान की किसी और बल्लेबाज को ले पाओगे, इवन इंडिया की ले सकते हो। मैं स्मृति मंधाना के साथ गया हूँ, she is very important player for India, opening पे आएंगी, लेफ्ट हैंड प्लेयर हैं, जनरली देखोगे तो काफ़ी स्कोरिंग में रहती हैं, ठीक है। नाउ इफ़ इंडिया इज़ बल्लेबाजी फर्स्ट, यानी कि <laughs> ये कैसी अंग्रेजी है पीयूष भाई, अगर इंडिया पहले बल्लेबाजी कर रही है तो हरमनप्रीत कौर भी एक अच्छी ऑप्शन है। सिबनले मेघना शायद ना खेले, मुझे लगता है शेफाली वर्मा खेलेंगी, हालांकि ये फॉर्म में है सिदरा अमीन, बट लेना ज़रूरी नहीं है। इंडिया की बॉलिंग अच्छी है, आप ड्रॉप भी कर सकते हो रिस्क लेके। मैं फिलहाल सिदरा अमीन के साथ हूँ जो ओपनर हैं, ठीक है। मेघना के जगह मुझे लगता है शेफाली खेलेंगी, शेफाली भी ओपनर हैं। बिस्मा अगर मेघना खेलती हैं तो इनका फॉर्म अच्छा है, मेघना को भी ले सकते हो। तो बेसिकली ये प्लेयर्स हैं। सबसे इंपॉर्टेंट पाकिस्तान की प्लेयर जो मुझे एशिया कप से पहले पूछते हैं बल्लेबाजी डिपार्टमेंट में, वो थी बिस्मा मारूफ, लेकिन पहले मैच में नॉट आउट गई, आठ रन किए लगभग, दूसरे मैच में बारह रन नॉट आउट। तो दो मैचेस में कहानी ठीक रही है, तीसरे मैच में आउट हो गई, लेकिन प्लेयर उनकी अच्छी हैं, टेक्निकली सॉलिड हैं, थोड़ा स्लो खेलती हैं, लेफ्ट हैंड प्लेयर हैं, ट्राइबल रहेंगी। आलिया रियाज देखो प्लेयर बहुत स्ट्रॉन्ग है, तेज़ी से खेलना पसंद करती हैं, हार्ड हिटर है, बॉलिंग इनको नहीं मिल रही, वैसे ये मीडियम पेस भी करती हैं। आयशा नसीम बहुत यंग प्लेयर हैं लेकिन फिनिशर हैं, केपी नवगिरे फिनिशर हैं लेकिन नीचे आएंगी अगर खेलती भी हैं तो। शमाज तो इतना कुछ खेली नहीं है, अंडर नाइनटीन लेवल के स्टैट्स मैंने आपको दिखाए थे, मुझे कुछ खास नहीं लगे थे। Now if I say about allrounders, in fact मैंने आपको डोमेस्टिक स्टैट्स भी दिखाए थे जो कि कुछ खास नहीं थे। If I talk about allrounders, Deepti Sharma is one of the key allrounders for India. Last match में वन डाउन आई लेकिन हर मैच नहीं आएंगी। फर्स्ट हाफ सेंचुरी थी वो इनकी इंटरनेशनल क्रिकेट में, लेकिन मैं आपको एक चीज़ बता दूं दोस्तों, प्लेयर बहुत अच्छी है, अगर बाई चांस अपॉर्चुनिटी मिल जाए तो परफॉर्मेंस दे सकती हैं, बॉलिंग तो करती ही हैं। नीदा दार बहुत क्रूशल खिलाड़ी पाकिस्तान की, मेजर ऑलराउंडर उनकी, मिडल ऑर्डर में बल्लेबाजी एंड आपको स्पिन भी करके देंगी, इनको ज़रूर लेना। उमायमा सोहेल ठीक ठाक प्लेयर हैं, कुछ ओवर भी कर रही हैं जिस वजह से मैं प्रेफर कर रहा हूँ, इनको ड्रॉप भी कर सकते हो, बट फिलहाल मैं इनको लेना ही ठीक समझ रहा हूँ। दयालम हेतलता कुछ ओवर कर रही हैं, पूजा वस्त्राकर ओवर करती हैं, स्नेह राणा भी ओवर करती हैं। ये तीनों में आप किसी को भी ले सकते हो, तीनों अच्छी ऑलराउंडर्स हैं इंडिया की, ओवर भी करेंगी, रन्स भी कर सकती हैं। पूजा तेज़ खेलने के लिए जानी जाती हैं, ठीक है। स्नेह राणा कुछ ओवर करेंगी, ऑफ स्पिन करेंगी, लेकिन ये दोनों वो प्लेयर हैं जिन्होंने हमें आपको याद होगा इंडिया पाकिस्तान का जो ओडीआई वर्ल्ड कप में मैच हुआ था, भारत के बहुत जल्दी पाँच विकेट गिर गए थे। आई थिंक डायना बैग ने अच्छी बॉलिंग करी थी या नशरा संधू ने, बट उनकी विकेट्स गई थी इंडिया की। ये दोनों ने आके कड़क तेज़ पार्टनरशिप करी थी ओडीआई वर्ल्ड कप में और इंडिया को मैच जिताया था। तो ये दोनों का वैसे ही पाकिस्तान के सामने रिकॉर्ड अच्छा है। कायनात इम्तियाज़ एक ही ओवर डाला जिस वजह से I am not preferring. You Honey का कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है। Diana Baig important fast bowler, Rajeshwari Gayakwad left arm orthodox form में है इसलिए ले रहा हूँ। Renuka Singh fast bowler but अभी के लिए छोड़ते हैं। Tuba Hasan leg spinner, Radha Yadav left arm orthodox खेलती हैं तो Nashra Sandhu left arm orthodox, Sadia Iqbal भी left arm orthodox, Eman Anwar fast bowler, यहाँ पे M Singh fast bowler, Waheeda Akhtar हैं, सिमरन दिल बहादुर, मिताली परवेज़, मेघना सिंह। लेकिन इन सब में ना यार देखो ऑप्शंस जो हैं वो ऊपर ही बेस्ट हैं। तूबा हसन लेग स्पिनर को मैं ले रहा हूँ पाकिस्तान की, Rajeshwari Gayakwad left arm orthodox India की।
साथ में मैं रेणुका सिंह को ले रहा हूँ जो कि फास्ट बॉलर हैं इंडिया की, ठीक है। नाउ यहाँ पे ना दाइना बैक का ऑप्शन आ रहा है, मीडियम पेस भी करती हैं, एथलीट अच्छी हैं, कैचेस में रहती हैं ज़्यादातर, रनआउट्स भी करती हैं, लेकिन इनको ना बल्लेबाजी भी आती है, ये सिक्स डाउन पे बल्लेबाजी भी करने आ जाती हैं। तो दाइना बैक को भी ले सकते हो, नहीं लेना पूजा वस्त्राकर, दयालन हेमलता और राणा में से किसी को ले सकते हो। फिलहाल मैं दाइना बैक के साथ हूँ। कुछ ऐसा कॉम्बिनेशन बन रहा है, लेकिन ये मेरा ऊपर नीचे हो सकता है, मैं एक ऑलराउंडर बढ़ा सकता हूँ। अब वो ऑलराउंडर रेणुका सिंह की जगह हो सकता है या किसी और की जगह भी, तो ये चीज़ देख के चलना। I can increase one allrounder at the expense of Diana Baig. सच बताऊँ कर देते हैं अभी, क्यों? क्योंकि फीलिंग आ रही है कोई ना कोई इंडियन ही प्लेयर लेनी चाहिए। स्नेह राणा यार बॉलर बहुत अच्छी हैं, लेकिन अब ओवर कम मिल रहे हैं। Let's go for Pooja Vastrakar जो आपको ओवर भी दे रही हैं। हो सकता है कट जाए ओवर, लेकिन कहीं ना कहीं बल्लेबाजी भी करती हैं, हार्ड हिटर हैं, प्रमोट भी हो जाती हैं। सी वी सी के तौर पे यहाँ पे मैंने नीदा दार को लिया है। यहाँ I am hoping कि हम कुछ मैच जीतें, क्योंकि अच्छी प्लेयर हैं, बल्लेबाजी भी देती हैं, ज़्यादा लोगों ने कप्तान नहीं किया अभी। वीसी के तौर पे, और ये ना ओवर भी डालती हैं पूरी नीदा दार। वीसी के तौर पे दीप्ति शर्मा एक ऑप्शन है, जमामा एक ऑप्शन है बहुत अच्छी, और बॉलिंग डिपार्टमेंट से अगर पूछोगे तो मुझे लगता है राजेश्वरी गायकवाड़, लेकिन मैं फिलहाल इन्हीं दोनों ऑलराउंडर्स के साथ गया हूँ, कप्तानी निदा दार, वाइस कैप्टनसी दीप्ति शर्मा। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो के थ्रू आपको हुई हेल्प। अगर आपको लगता है कुछ सीखने को मिला है तो लाइक ज़रूर करें। नेसेसरी लिंक्स इंक्लूडिंग हमारे टेलीग्राम का लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है। चलिए अगली वीडियो में मिलूंगा आपको।